Hello everyone, I'm back. This is Swati, your English educator from Magnet Brains. ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि इस वीडियो में हम स्टार्ट करने वाले हैं फॉर्मेट। फॉर्मेट देखने वाले हैं हम फॉर्मल और इनफॉर्मल लेटर का। तो जितने भी स्टूडेंट्स हैं प्लीज़ रिमेंबर, ये जो हम फॉर्मेट डिस्कस करने वाले हैं, सीबीएसई ने जो इस साल 2020-21 में जो पैटर्न डिस्कस किया है, हम उसी पैटर्न को डिस्कस करने वाले हैं। तो अब आपको कोई बुक को रेफर करने की ज़रूरत नहीं है, आपको कहीं ऑनलाइन ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, इसमें हम सारे डिस्कशंस करने वाले हैं। But before that, letter writing क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि मार्क्स मिलते हैं और हम एक बार चेक करेंगे मार्किंग स्कीम क्या है। सबसे पहले आपका जो फॉर्मेट है जो अभी हम डिस्कस करने वाले हैं, अगर आपका फॉर्मेट सही है तो आपके एक नंबर पक्के, टोटल फाइव मार्क्स में से आपके एक नंबर पक्के। जो बाकी का जो दो मार्क होता है, आपने लिखा क्या है पूरे इसमें, जो आपका कंटेंट है, कंटेंट में क्या आता है कि आपने किस तरीके से प्रेजेंटेशन दिया है, आपको जिस भी बारे में लिखने को बोला है उसको किस तरीके से आपने टैकल किया है, अप्रोप्रिएट यूज किया है लैंग्वेज का या नहीं किया है, किस तरीके से आपने किसी से रीजन किया है, मान लो कंप्लेन कर रहे हो या कोई सजेशन दे रहे हो, एडवाइस दे रहे हो, तो किस तरीके से लिखा है, ये होता है आपका कंटेंट। ठीक है, तो आपको कंटेंट के मिल गए दो मार्क्स। अब आपके जो बाकी के जो मेन टू मार्क्स होते हैं वो होते हैं एक्सप्रेशन। एक्सप्रेशन का मतलब यहाँ पे आ जाता है कि भाई आपकी स्पेलिंग्स और पंक्चुएशन मार्क्स सही हैं या नहीं है, आपकी वोकैबुलरी सही है या नहीं है, आपका लेटर का लेंथ सही है या नहीं है। ऐसा तो नहीं है आपको लिखना है एक इनफॉर्मल लेटर और आपने दो लाइन में लिख के खत्म कर दिया, या फॉर्मल लेटर लिखना है और आपका फॉर्मल लेटर चलता ही जा रहा है, चलता ही जा रहा है, दूसरे पन्ने तीसरे पन्ने, तो क्या होगा, कट जाएगा वो, क्योंकि it has to be specific. Next होता है कि अगर मान लो आप बात करना चाहते हो कि सर मुझे जो छुट्टी चाहिए और आप बता रहे हो कि सर मैंने तो इतनी अच्छी पढ़ाई करी और सर मैं इतना अच्छा स्टूडेंट हूँ और सर मैंने तो बास्केटबॉल में चैंपियनशिप भी ली थी और मैंने तो ये वाले मेरे इतने मार्क्स आए थे, इसकी ज़रूरत ही नहीं है, तो इररेलेवेंट इन्फॉर्मेशन नहीं आएगा। नेक्स्ट कम सेंटेंस स्ट्रक्चर। आपने अपने सेंटेंस को कितने सही तरीके से स्ट्रक्चर किया हुआ है, ग्रामेटिकली वो सही होना चाहिए, ठीक है। And the last thing is your neat and tidy work. इसका मतलब कि आपका जो पैराग्राफ राइटिंग, सॉरी आप जो Letter Writing कर रहे हो उसमें खिचड़ी नहीं बनानी है, उसमें कोई जो है काटा पीटी नहीं चाहिए। अगर मान लो गलती से कुछ गलत हो जाता है, जैसे आपको लिखना था प्रिंसिपल, ठीक है, और आपने प्रिंसिपल की स्पेलिंग गलत लिख दी, आपने पीएलई लिख दिया, अब आपको इसे काटना पड़ेगा क्योंकि आप पेन से लिख रहे हो। तो इंस्टेड ऑफ डूइंग that खिचड़ा पट्टी, वो करने की जरूरत नहीं है, simply with a single line आप एक कैंसिल कर दो उसको, दैट इज ओके, ठीक है। लेकिन आप जो वो गंद मचाते हो ना, ऐसे ऐसे करके जो काटते हो, ठीक है, it doesn't look good at all, तो वो आप अवॉइड करो, नॉट ओनली इन लेटर्स, हर जगह अवॉइड करो, ठीक है। सो, ये सारी चीजें अगर हमारा ध्यान में हम रखते हैं तब हमारा लेटर सही हो जाता है। अब आप बोलोगे मैम यही तो प्रॉब्लम आती है, कि फॉर्मेट तो ठीक है, लेकिन मेरे मार्क्स कहाँ कट जाते हैं, मैं तो हमेशा सही लिखता हूँ। अब जैसे फॉर्मेट लिखते हो, ये अगर आपकी मार्जिन है तो क-, बच्चे कैसे लिखते हैं, यहाँ फिर यहाँ फिर यहाँ फिर यहाँ कहीं चले जाते हैं। भाई खेलना थोड़ी ना है, ग्राउंड थोड़ी ना है कि कभी बॉल यहाँ, आपको लिखना है, हर चीज आपकी एक मार्जिन से ही स्टार्ट होनी चाहिए एकदम सही तरीके से, ठीक है। उससे इधर उधर हो गए तो फिर तो मार्क्स कटेंगे। तो ये तो है फॉर्मेट। अब हम डिस्कस करते हैं फॉर्मेट। जब हमारा फॉर्मेट चलेगा तब हमें सब कुछ क्लियर हो जाएगा। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं इनफॉर्मल लेटर के फॉर्मेट की। अब इनफॉर्मल लेटर का एज सच कोई फॉर्मेट नहीं होता, एक पैटर्न होता है, एक बेसिक फॉर्मेट जो हम हमेशा से फॉलो करते आ रहे होते हैं वही होता है, ठीक है। और अगर तुम देखोगे फॉर्मल और इनफॉर्मल को, उसमें सिर्फ दो चीजों का डिफरेंस आता है, ठीक है। अगर सिंपल फॉर्मेट की बात करें तो बाकी ज्यादा डिफरेंस नहीं आता, ठीक है। ऑब्वियसली कंटेंट इज डिफरेंट। तो एक अगर आप कहीं पे भी ऑनलाइन ढूंढोगे ना इनफॉर्मल लेटर का, तो आपको एज सच क्लियरली नहीं मिलेगा, ठीक है। तो हम देख लेते हैं क्या होता है। बेसिकली सबसे पहले आपका आता है, जैसे मान लो ये तुम्हारी मार्जिन है, ठीक है, ये तुम्हारा कॉपी का मार्जिन है। सबसे पहले तुम लिखोगे सेंडर का एड्रेस। सेंडर कौन होता है? जो लेटर लिख रहा है। जैसे suppose I am writing a letter to you, so I am the sender and you are the receiver. मैं सेंडर हूं, आप रिसीवर हो। सबसे पहले मैं मेरा एड्रेस लिखूंगी। मेरा एड्रेस क्यों लिखूंगी? क्योंकि मान लो मेरी बात पढ़ने के बाद आप मुझे रिप्लाई अगर करना चाहते हो तो आपके पास मेरा एड्रेस होना चाहिए, इसीलिए मैं अपना एड्रेस, प्रॉपर एड्रेस लिखूंगी ताकि आप मुझे लेटर भेज सको। उसके बाद मैं लिखूंगी मैं कौन सी डेट को लिख रही हूं। इस बीच में I will leave a line. Sender's address लिखोगे, then you will leave a line, फिर डेट लिखोगे, then you will leave a line, ठीक है। इसके बाद आता है सैल्यूटेशन। सैल्यूटेशन का मतलब होता है dear mom, dear father, dear sister, dear brother, my dearest Neha और, uh, माय डियर हार्दिक, एनीथिंग, ठीक है। तो यहाँ ये होते हैं आपके सैल्यूटेशन। सैल्यूटेशन लिखने के बाद you will not leave a line. फिर आप लिखोगे बॉडी ऑफ द लेटर। अब बॉडी ऑफ द लेटर एक थ्री पैराग्राफ का सेट होता है, ये अभी मैं समझाने वाली हूँ, यहाँ मैं सिर्फ आपको एक चीज बता रही हूँ। फिर आता है आपका कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज। कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज मतलब अब आपका लेटर खत्म हो गया है, जो अपन लिखते हैं ना योर्स ट्रूली, योर्स लविंगली, इसे कहते हैं हम कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज। और उसके बाद आ जाता है आपका सिग्नेचर, जिसमें आप अपना सिर्फ फर्स्ट नेम लिखते हो। इनफॉर्मल लेटर में आप सिर्फ अपना नाम लिखते हो, पहला नाम, दैट्स इट। अगर मेरा नाम स्वाति वडलमानी है तो मैं सिर्फ स्वाति लिखूंगी, क्योंकि मैं अपनी मॉम को अगर लेटर लिख रही हूँ या अपने फ्रेंड को लेटर लिख रही हूँ तो उसे पता है मैं कौन हूँ, मुझे इतने डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। अब इस चीज को हम ध्यान से समझेंगे, ठीक है।
सबसे पहले जब आप लिखते हो सेंडर्स एड्रेस, सेंडर्स एड्रेस आपका तीन लाइन से ज्यादा का नहीं होना चाहिए। पहली लाइन में आप लिखोगे आपका अगर कोई फ्लैट नंबर है, अगर आप किसी फ्लैट में रहते हो, किसी आप इंडिपेंडेंट बंगलो में रहते हो, किसी कैंपस में, किसी एक घर में रहते हो, आपके पास एक हाउस नंबर होगा ही होगा, ठीक है। सबसे पहले आप एक हाउस नंबर या आपका फ्लैट नंबर लिखोगे, ठीक है। दूसरी चीज आप लिखोगे, अगर आप किसी कैंपस में रहते हो तो उसका नाम, या अगर फ्लैट्स में अपार्टमेंट में रहते हो तो उसका नाम, ठीक है। थर्ड आ गया आपका एरिया का नाम। अगर आपके पास दो, जैसे एक बहुत छोटा एरिया है उससे बड़ा एरिया है तो आप दोनों के नाम लिख सकते हो। देन कम्स अगर आप विलेज में रहते हो, टाउन में रहते हो, सिटी में रहते हो, वो लिखोगे। And pin code. Pin code is not a must, pin code जरूरी नहीं है, लेकिन आप लिख के आ जाओ, इससे कुछ प्रॉब्लम भी नहीं होगी, ठीक है। अब एक एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे कि मान लो ए सेवेंटी फोर मेरा हाउस नंबर है, Amra Eden Park is the name of the society, Nayapura उस एरिया का नाम है जहां मेरा घर है, लेकिन जो मेजर एरिया है, जिस एरिया के अंदर नयापुरा आता है, उसे हम कहते हैं कोलार रोड। और लास्ट में भोपाल जो कि सिटी का नाम हो गया along with the pin code. Clear? अब इस तरीके से आप एड्रेस लिखोगे तो यहाँ पे देखो हमारा जो सेंडर्स एड्रेस है इसमें सिर्फ तीन लाइंस का एड्रेस होना चाहिए, ये नहीं कि एक दो तीन चार पांच और लिख दिया मध्य प्रदेश और इंडिया और वर्ल्ड, उतने डिटेल में जाने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, ठीक है। सेंडर्स एड्रेस लिख दिया, अब इसके बाद एक लाइन छोड़ोगे, ठीक है। एक लाइन छोड़ने के बाद अब हम आते हैं डेट पे। डेट जो होती है वो हमेशा आप एक्सपेंडेड फॉर्म में लिखोगे, डेट कभी शॉर्ट फॉर्म में नहीं लिखी जाती। तो अगर आप डेट लिख रहे हो तो बेस्ट फॉर्मेट है ये। ये तीन फॉर्मेट्स जो होते हैं वो सीबीएसई अलाउ करता है, जिसमें सबसे ज्यादा सही फॉर्मेट है ये, ठीक है। किस तरीके से इसको लिखते हैं, अगर मुझे यहाँ पे डेट लिखना है तो मैं डेट, जैसे आज की डेट अगर मैं डालूं तो ये हो जाएगा twenty fifth T H June 2021। अब यहां तुम एक चीज नोटिस करो, ना मैंने फुल स्टॉप लगाया ना मैंने कॉमा लगाया है। मुझे यहाँ पे भी मैं कॉमा नहीं लगाऊंगी, यहाँ मैं फुल स्टॉप नहीं लगाऊंगी, कोई पंक्चुएशन मार्क यहाँ पे नहीं लगेगा, ठीक है। नेक्स्ट आता है, इसके बाद आप एक लाइन छोड़ दोगे, इसके बाद फिर से आप एक लाइन छोड़ दोगे। अब हम आते हैं सैल्यूटेशन में। सैल्यूटेशन में किस किस तरीके से लिख सकते हो, dear father, dear mother, dear son, dear daughter, या आप नाम अगर अपने फ्रेंड्स से लिख रहे हो तो डियर प्रिशा, डियर अनीता, या अगर आप किसी अंकल या आंट को लिख रहे हो, dear uncle Peter, dear aunt Naina, या अगर आप ऐसे भी लिख सकते हो, ठीक है, माय डियरेस्ट या dearest Veda, dearest Swara, dearest Vijay Lakshmi, anything. Then comes, अगर आप मान लो आप किसी रिलेटिव को लिख रहे हो या आप किसी फैमिली फ्रेंड को लिख रहे हो तो आप डियर मिस्टर गुप्ता करके भी लिख सकते हो, डियर मिस्टर सेन, मिस्टर और मिस करके भी आप लिख सकते हो। And the last one is you can also write like this, my dear mom, my dear father, my dear Mona, anything like that. Remember this thing. ये है आपके सैल्यूटेशन के फॉर्मेट। तो हम फॉर्मेट भी देखते जा रहे हैं और किस-किस तरीके से आप लिख सकते हो हम वो भी देखते जा रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट कम्स बॉडी। यहाँ दो मार्क्स वाली बॉडी जो है, अब यहाँ पे आपके तीन जो पैराग्राफ्स होते हैं उसमें डिवाइड की जा सकती है। पहला होता है इंट्रोडक्शन पैराग्राफ। अब ये जो फर्स्ट पैराग्राफ होता है, फर्स्ट पैराग्राफ में आप सामने वाले की वेलबींग पूछते हो। हम एक इनफॉर्मल लेटर की बात कर रहे हैं। फर्स्ट पैराग्राफ में आप पूछते हो तुम कैसे हो और आई होप कि ये जो लेटर है जब तुम्हें मिले तब तुम खुश रहो, हेल्दी रहो एंड ऑल दीज थिंग्स। इसको हम कहते हैं स्टार्टिंग, ठीक है। You might begin by asking the recipient about their wellbeing. अब ये वेलबींग कैसे कैसे पूछ सकते हो। पहली चीज, हाउ हैव यू बीन, और तुम कैसे हो, या I hope my letter finds you in best of health and spirits. आप ऐसे पूछोगे how have you been, I hope my letter finds you in the best of health and spirits. मतलब आई होप ये जो मेरा लेटर है ये जब तुम्हें मिले तब तुम बहुत ही हेल्दी रहो, खुश रहो, ठीक है। Next is it's great to hear from you. अब क्या है, मान लो किसी ने आपको लेटर लिखा, आप उस लेटर का रिप्लाई लिख रहे हो, तो आप कैसे लिखोगे कि तुम्हारा लेटर पढ़ के बहुत अच्छा लगा, ठीक है, मुझे मतलब आप तुम्हारा लेटर लिखने के लिए बहुत ज्यादा शुक्रिया। तो it's great to hear from you, मतलब तुम्हारे लेटर्स पढ़ के मैं बहुत खुश हूँ, many thanks for your letter, तुम्हारे लेटर के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। या सपोज आपको लिखना है how, how are you, how are things with you, how is it going और how is लाइफ। आप किसी फ्रेंड से बात कर रहे हो बहुत ही इनफॉर्मल फॉर्मल वे में, तो आप ऐसे लिख सकते हो how are you, how is life, how are things, what's up. अब व्हाट्सअप मत लिखना, लेकिन बाकी ये सब लिख सकते हो। क्लियर? तो इस तरीके से जैसे अगर आप कोई लेटर लिख रहे हो तो आप ये बोलोगे, अगर कोई लेटर रिसीव कर रहे हो तो इस तरीके से लिखोगे, ठीक है। अगर कोई इनविटेशन मिला है तो आप क्या बोलोगे, thanks a lot for your invitation. अब ये आ जाएगा आपका सेकंड पैराग्राफ में। सेकंड पैराग्राफ में आप लेटर क्यों लिख रहे हो, क्या लिखना है, पर्पस क्या है, वो पूरे डिटेल्स आ जाएंगे आपके, ठीक है। It should include the matter in detail. हर चीज, अगर आप किसी को बर्थडे के लिए इनवाइट कर रहे हो तो कब है बर्थडे, कहाँ जाना है, कितने बजे पहुंचना है, क्या थीम है, कौन-कौन आने वाला है, इसके अलावा कोई वंडरफुल डिटेल्स हैं तो वो सारे भी आप डाल सकते हो। Clear? Next is third paragraph. अब ये थर्ड पैराग्राफ लास्ट पैराग्राफ होता है जहां एक तरीके से आप अपने पूरे लेटर को समराइज कर रहे हो। आपने मान लो किसी को इनवाइट किया तो आप क्या बोलोगे, I hope to see you soon, pay my regards to your mom और dad and give my love to your छोटा भाई, व्हाटएवर। सो अब ये सारी चीजें जो है अपना ख्याल रखना, ये सारी चीजें आपकी आ जाती है समराइज में, थर्ड पैराग्राफ में। तो अब वहां क्या-क्या लिख सकते हो, looking forward to hearing from you या राइट बैक सून, ठीक है। या आप लिख सकते हो I am looking forward to seeing you. मान लो आप मिलने वाले हो तो आप ऐसे भी लिख सकते हो I am looking forward to seeing you, I hope to hear from you soon, मतलब मैं होप करता हूं कि तुम मुझे जल्दी ही लेटर का रिप्लाई लिखोगे। Kindly give my regards to your parents. अब इसके बाद ये लाइन लिखना ही लिखना कि जैसे अगर आप अपने फ्रेंड को लिख रहे हो तो आप क्या बोलोगे, kindly give my regards to your parents और kindly pay my regards to your parents and give my love. अगर पेरेंट्स के बाद कोई छोटा भाई है उसका या उसकी कोई छोटी बहन है तब आप बोलोगे give my love to little Kanha और little Monu, little Sonu, whatever it is, ठीक है। ये लिखने के बाद अब जैसे बॉडी कंप्लीट हो गई, again you will leave a line, क्योंकि अब हम आते हैं हमारे कॉम्प्लीमेंट्री क्लोजिंग पे। क्लोजिंग का मतलब क्या हो गया, अब यहाँ पे एक तरीका नहीं है क्योंकि आप इनफॉर्मल तरीके से लिख रहे हो। आप लिख सकते हो love you, miss you, yours lovingly या योर्स अफेक्शनेटली, या आप लिख सकते हो that you know miss you know I like, uh, loads of love. तो इसका कोई एक तरीका नहीं है, बट बेसिकली जो जनरली हम लिखते हैं लॉट्स ऑफ लव या बेस्ट विशेस या काइंड रिगार्ड्स, ठीक है। या आप लिख सकते हो योर्स लविंगली, तुम्हारा प्यारा, ठीक है। या तुम लिख सकते हो योर्स अफेक्शनेटली, अफेक्शनेटली, ठीक है। अंडरस्टूड? इस तरीके से आप लिखोगे और उसके नीचे बिना लाइन छोड़े आप लिखोगे अपना पहला नाम, दूसरा नाम मतलब अपना सरनेम लिखने की कोई जरूरत नहीं है, सिर्फ आप अपना नाम लिखोगे, that's it. Clear? This was the format for informal letter. ये हमारा फॉर्मेट था informal letter का। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर मान लो ये मेरी मार्जिन है, ठीक है, अगर मान लो ये मेरा मार्जिन है, सबसे पहले मैं लिखूंगी सेंडर्स एड्रेस। तो जैसे मैंने लिख दिया ए सॉरी ठीक है, तो जैसे मैंने यहाँ पे लिखा A seventy four Amra Eden Park, Amra. अब जो भी आप एड्रेस लिख रहे हो उसका फर्स्ट वर्ड कैपिटल होना चाहिए क्योंकि आप किसी जगह का नाम लिख रहे हो। उसके बाद जैसे मैंने बोला नयापुरा, ठीक है, ये हो गया एरिया का नाम। अब सिटी का नाम लिखना है तो मैंने लिख दिया Bhopal. Okay, pin code is not a must. फिर मैं एक लाइन छोड़ दूंगी, तो यहां पे मैंने एक लाइन छोड़ दी, ठीक है। फिर मैं लिखूंगी डेट, तो जैसे मैंने डेट लिखा ट्वेंटी सिक्स्थ जून 2021। अब यहां पे रिमेंबर दिस थिंग, जब आप नाम लिख रहे हो मंथ का, it has to be in capital letter, small J या स्मॉल एस स्मॉल ओ लिख के नहीं आना है, no full stop no comma. After this again you will leave a line. ये मैं सिर्फ बताने के लिए आपको बोल रही हूँ कि यहाँ पे you have to leave a line, आप ऐसे डॉट डॉट लाइन बना के नहीं आओगे। नेक्स्ट कम सैल्यूटेशन, मैंने लिखा डियर मोनू। अब क्योंकि मैं नाम लिख रही हूँ, नाम कैपिटल से स्टार्ट होगा, कोई कॉमा नहीं, बिल्कुल कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं पूरा अपना जो है पैराग्राफ लिखा मैंने, hope to find you this, मेरा बर्थडे है और तुम आ जाना और सारी चीजें ठीक है, pay my regards to your parents. तो पूरा मेरा पैराग्राफ हो गया, ठीक है। तो ये पूरा जैसे ये मैंने पूरा पैराग्राफ लिखा, उस पूरे पैराग्राफ को लिखने के बाद अब मैं आती हूँ एक लाइन मैं छोड़ दूंगी। पूरा पैराग्राफ लिखने के बाद एक लाइन छोड़ोगे, फिर लिखोगे आप कॉम्प्लीमेंट्री क्लोजिंग योर्स लाइक लविंगली। अब लविंगली में एल को कैपिटल लिखने की कोई जरूरत नहीं है, बाद में कोई कॉमा कुछ नहीं आएगा, और लिखोगे अपना पहला नाम। तो जैसे मैंने अपना नाम लिख दिया स्वाति। क्लियर? ये है तुम्हारा फॉर्मेट इनफॉर्मल लेटर का। Are we clear with this? हम बहुत सारे एग्जाम्पल्स देखेंगे अभी कि इनफॉर्मल लेटर में हम किस किस तरीके से लिख सकते हैं, बोथ लाइक फोर्थ स्टैंडर्ड और फिफ्थ स्टैंडर्ड में जिसमें कम आपके पास मैटर होता है, सिक्स सेवन एट स्टैंडर्ड में जिसमें आप मैटर को इलेबोरेट करते हो। तो हम हर तरीके के एग्जाम्पल्स देखने वाले हैं, ठीक है। In our next video we are going to start with the format of formal letter, जो कि बहुत स्ट्रिंजेंट होता है, followed by some examples. Take care of yourself guys. I hope आपको ये चीज अच्छे से क्लियर हो गई होगी। अगर कोई भी डाउट होता है then you can please ask me in the comment box. Take care of yourself. Thank you for watching. Bye bye.